खुला कि हलो कि हमारी स्वाइब करता हूं कि आप अप लोग बहुत खुश और बहुत वस्तों में इसे की आज हमारा सब्जेक्ट हो बीज़ोर बेसिक ौकी है बीजिये को सिमिस्तर के लिए और आज इस्टुवेंट जो मारा जो टॉपिक है वह है ब्रॉचिजर्जर्स इन इसका यह lecture 3 है, इससे पहले student मैं lecture 1 और lecture 2 जो की procedure के ऊपर था, उसका मैं already YouTube पर मैं online आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ, तो उसी के ही step में, sequence में आज मारा यह lecture 3 है, procedure in visual basic, हमने students पढ़ा है procedure क्या होता है, procedure हम क्यों use करते हैं, procedure के मतलब क्या types हैं, और हमने जो है अभी जो है procedure के मतलब 2 types हम complete कर चुके हैं, sub procedure और function procedure, अब उसी की sequence में हमारे 2, और क्यूंकि जो हमारे procedure हैं, वो 4 types के हैं, पहला है हमारा sub procedure, दूसरा function procedure, तीसरा event procedure, चौथा है हमारा property procedure, तो हम already complete कर चुके हैं, तो आज जो है हम आपको event procedure में आपको आज बढ़ाऊंगा, और इसके बाद फिर lecture 4 और आएगा procedure in visual basic का, उसमें इस्वेट जो है हम property procedure और general procedure पढ़ेंगे, देखिए, जनरल procedure टाइप नहीं है, जनरल procedure आपके exam में मैं देख रहा हूँ, BCA 4 semester और visual basic पूश रायक में general procedure क्या होता है, तो वो टाइप नहीं है, जनरल procedure मतलब क्या रहता है, जिसे जब टूस में जाके, जब हम add procedure पर click करके, जब हम उसको उसका name देते हैं, और हम उसका scope हम करते हैं, assign, और हम जो है जब function का हमने नाम ले दिया, हम function के stack का बना रहा है, सब है function है, की property है, की event है, या फिर मतलब जो है, उसका scope private है, public है, तो यह सारे step है, यह सारे जनरल procedure क्लाते हैं, क्योंकि इसका, क्योंकि इसका हम lecture कल ले कहेंगे, और आज हम lecture 3 है, procedure in visual basic, जिसमें हम आज event procedure complete करेंगे, और जब lecture 4 आएगा procedure का procedure in visual basic, तो उसमें हम जो है property procedure और general procedure को हम complete कहेंगे, तो इसके question के demand पर हमें answer देना है, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जो question आपके exam में पूछे जा रहे है, function से related functions क्या होते हैं, पहली बात, ठीक है, उसके बाद कहता है कि वही procedures क्या होते है, और इसके types क्या होते है, ठीक है, और उसके बाद को पूछता है कि अलग से general procedure क्या होता है, असके आप कूछता है function क्य तो आपको उसके बारे में बताना है कि वह ये फंक्शन को लगाता एक्जाम में आ रहा है तो बहुत इंपोडेंट लेक्चर है आप इसको देखिए ठीक है अब बात करते हैं इवेंट का मतलब का मतलब यह है कि माउस का क्लिक डवल क्लिक ठीक है और हम जासे मलब फॉर्म पर रोड इवेंट न देखिए प्राइब्सुर्प का तो मतलब ऐसे अवेंट जिसमें मतलब हम माउस की कीवोड के दुऊर्थ को फॉर्म नेट ठीक है देखिए अब हमने क्या कि इसका सेंटेक्स समझ लेते हैं जबने कभी हमने का प्राइबेट सब फॉर्म लोड प्राइबेट सब फॉर्म लोड और पीश में मारे स्टेटमेंट्स हो गया एक मतलब जो है इवेंट प्रोसीजर का अब जैसे मालो हमने कमांड बन लिया जैसे कि मालो यह है प्राइबेट सब कमांड बन किलिक त यह भी क्या है कमांड बन किलिक नाम क्या है प्राइबेट में जो ही मतलब किलिक इवेंट पर जन्रेट होगा ठीक है अच्ये इसमें की और नहीं है जो हम सब्ल जेते हैं आईए event प्योंसरे मैंने बता है निट और चल्ब ईबोड माऊस ओर सिस्तम एक्शन टिक एक टिकर वाँच प्रफॉर्म करेंगी element अजयर इस होता है guy to आप देजेंगे कि जब भी आप event procedure क्राम करेंगे तो हमेशा वो private लिखके आएगा बाइड़ प्राइवेट नहीं होता है बाइड़ वो private ही होता है प्राइवेट अब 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 तो हम क्या करते हैं इनको जो है पुलते हैं हमारे यह event procedure कराते हैं जो कि mouse keyboard और system की action के द्वारा generate होते हैं यह हमारे event procedure कराते हैं और यह कोई क्या रिका हुआ है प्राइड ब्लॉप देट कंटेंग कंट्रोज एक्शुल नेम क्या है कमांड ठीक है अब प्राइड सब्सक्राइड ले सकते हैं तो प्राइड समारा business statement और answer तो यह definition इसको हम एक एक example से समझ जेते हैं कि मैंने आपको स्वेंट बहुत सारे example कराया है जिसमें हम जो है क्या रहना form पर हम लोड लेते हैं जिसमें हम कमांड पटल का यूज़ कर रहे हैं वह आप ले सकते हो सारी example जो हो event procedure के ही है तो इसके लिए क्या करें हम एक form लेंगे form जब हम खुल के आता है जब भी हम visual basic interface को थे हैं तो बहुरा form open होता है और form open के बाद हमने क्या किया कि हमने form पर एक हमने text button लिया और एक सिर्फ text button पर लेने के बाद हमने यह है चार command button ले लिये हमने text one dot height is equal to form one form.scaleHeight , text1.width is equal to form1.scaleVidth and sub इसका क्या मतर्व है दिखिये , देखिये , इसका मतर्ब यह है कि जब हम इसकोड को औरन गराएंगे तो जैसी हम इसकोड को औरन गराएंगे तो जो हमारे जो text है , text की जो width है हमने जो हमने जो है फॉर्म था बेखButton लेगा ख्रकश्त कर आए गर अलगः तो जैसे हम इस इंदित करएंगे तो हम्हारegen the іह तेकस्ट1 ohminक वंक बाक्स यह नारे और यह साब में फ़र्म के ओो से इसकी deja oil और ओम विध तो quand मतलब बढ़ जाए उसके ही हिसाब से उसको एटेस करने लेगा कहने मतलब यह है कि यह कोड़िंग की हमें कमांड बन पर कमांड बढ़न यह जो है इस पर कोड़िंग की टैक्स वन डॉट हाइट फॉर्म डॉट स्केल हाइट दौन एक साथ मनलब मनलब बराबर हो जाएक कि देक्स वन की ओर फॉर्म वन की एस सई इसके विठ है वो फॉर्म बढ़न बिढ़न की जुह है बराबर हो जाए एंड सा तो जैसी हम स्कोर को रण करें में तो आप देखेंगे कि टैक्स वन का जो है यह जो हमारा कंटोर यह ऐखिल यह बढ़ा हो जाएगा और वह फॉर्म के विद के जो है और अजस्ट हो जाएक तो आपने क्रिक के बैढने कमांड बोटन पर खुळा है तो मत्दब हमारा नूं टेक्स बटन बॉटन हे पन्तब हमारा कुछ लोग के ऐक्स्पैंड हो गया उसके बाद फिर आप हमने कमांड बटन खटा दिया इसको हम नहीं या फि प्रायवेट सब्सक्राइबंस क्लिक क्या कि इस eto इंग अज्छ को फ्रिट अपर लें प्रेट करेंगे हम क्लिक प्रिंट अभर जो है है रे युटरी स्टीए चफॉर जो सिख तो तो पर जो है आर योटी चलो सी निए कि यह मने यह हमने क्लिक करें के तो हमने लिखा हुआ है और हम अग्रा जो हमारा बटन है अलोड इस पर डवन खरेंगे तो हमने लिखा हुआ है इससे क्या होगा कि हमारा जो हमारा जो हमारा अनलोड हो जाएगा वह मानदम होसे मारा हट जाएगा ठीके उसको हम दुवारा से जुए लोड कर सकते हैं तो हमने यह थीन दर किमांड उटम पर क्रिप दिया कि प्रिंट और ब्रिंत कर लिखो प्रिंट दे लिखिंट ऐख सब्सक्राइब मुह से मुआ डूड यह वुद्सक्क्राइब के ब्र बोट्स बनाए और टाइबस लेवर से अंदर कुछा जा रहा है तो जब भी किस्ट आप लेक्शर देखें बनाग्शर में यह क्याता हूं कि लेक्शर दिकते समय आपने मोबाल की ब्रैट्टनर्स को बढ़ाएं मोबाल का रूट्सक्याप करें और यूटूब पर वीडियो जब आप देखें तो उसको 360-460 रखें जिससे आपको जूबी बोट में लिखा गया है आपको यह ठीक से आपको दिखाई दे जिससे आप देखें अपने डोट्स इजली बना सकें और टाइबस लिवस कंपनीट करें टेकर स्ट्वेंट्स थैंक यू वरी मुच